हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। स्वागत है आपका अपने चैनल cook with ANISHA में। मैं हूं आपकी दोस्त एंड होस्ट अनीशा। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं बची हुई रोटियों से दो बहुत ही अमेजिंग रेसिपी जो कि बहुत ही हेल्दी है और बहुत ही स्वादिष्ट है और कोई नहीं बता पाएगा कि इसे आपने बासी रोटी से बना के तैयार किया है। इसे आप बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं, छोटे मोटे भूख में बना के खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो इस रेसिपी के लिए यहाँ पे मैंने लंबाई में फ़ाइन चॉप कर लिया है प्याज को। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा प्याज ले लिया है और इनके लच्छे इस तरह से हमें छुड़ा देना है और इसको हमें एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेना है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच भुनी हुई जीरा पाउडर और आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तो कश्मीरी लाल मिर्च मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है। इसके साथ इसमें मैं डाल रही हूँ चाट मसाला और इसके साथ ही इसको हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। अभी इसमें हमें नमक बिल्कुल नहीं डालना है क्योंकि नमक डालते ही वो पानी छोड़ने लगता है तो प्याज एकदम सौगी हो जाएगा। तो ये देखिए, अच्छे से सारे लच्छों में मसाला जो है मिक्स हो चुका है। तो इसको हम रख देंगे साइड में। और अब हम ले लेंगे यहाँ पे आलू। तो ये बॉयल आलू है, इसको मैंने छील लिया है। तो मैंने यहाँ पे दो बॉयल आलू लिया है और इसको हमें इस तरह से ग्रेट कर लेना है। आप चाहें तो इसको हाथों से भी तोड़ सकते हैं या फिर फोक की सहायता से तोड़ सकते हैं। तो इस तरह से इसे हमें अच्छे से ग्रेट कर लिया है हमने दोनों आलू को, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब इसको भी एक बोल में निकाल लेती हूँ मैं, ताकि इसमें हम सारे मसाले ऐड कर सकें। तो यहाँ पे मैं सारे इसमें आलू मैंने डाल दिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ स्वादानुसार नमक और नमक डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और अब मैं इसमें डाल दूँगी हल्दी पाउडर। आपको जो भी अगर आप चाट मसाला डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं इसमें। तो यहाँ पे मैंने आधी चम्मच जो है जीरा पाउडर डाल दिया है और चाट मसाला डाल दिया है। आप इसकी जगह पे मैगी मसाला भी इसमें ऐड कर सकते हैं। आधी चम्मच यहाँ पे मैंने डाल दिया है इसमें कुटी हुई लाल मिर्च और आधी चम्मच ऑरिगेनो मैंने यहाँ पे डाला है। इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ कुछ ड्रॉप्स जो है ऑयल। इससे ऑयल से इसमें एक ग्रीसनेस आ जाएगी। और यहाँ पे मैंने एक कटी हुई हरी मिर्च डाल दी है और थोड़े से धनिया के पत्ते बारीक चॉप करके मैंने यहाँ पे डाल दिए हैं। और अब इन सब चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है जिससे कि सारे मसाले आलू में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अब धनिया पत्ता की जगह पे करी पत्ते भी बारीक चॉप करके डाल सकते हैं या कस्तूरी मेथी भी डाल सकते हैं। तो इस तरह से हमें अच्छे से सारे आलू में मसालों को देखिए ऐड कर लिया है हमने। तो सारे मसाले हमारे जो आलू हैं वो तैयार हो चुके हैं। तो इसको अब हम रख लेते हैं साइड में। और यहाँ पे हमने जो लच्छे तैयार किए थे प्याज के, उसमें डाल देंगे नमक। तो अब इसमें हमें नमक डाल देना है और नमक डाल के एक बार फिर से इसे हमें मिक्स कर लेना है। तो नमक हमेशा लास्ट में ही डालें प्याज में। तो चलिए अब ये तैयार हो चुका है। अब हम ले लेते हैं जो हमारा रोटी है। तो ये बची हुई रोटी है जो मैंने लंच में बनाया था, तो शाम के टाइम में इसका मैं नाश्ता बना रही हूँ। आप रात के बचे हुए रोटी भी ले सकते हैं या फिर ताज़ी रोटी भी ले सकते हैं। तो एक रोटी हमने यहाँ पे ले लिया है इस तरह से और अब इस पे हम लगा देंगे केचप। तो टमाटो केचप यहाँ पे मैं लगा रही हूँ। आप यहाँ पे जो है ग्रीन चटनी लगा सकते हैं या फिर चिली सॉस लगा सकते हैं, पास्ता सॉस लगा सकते हैं। बच्चों को केचप ज़्यादा पसंद आता है तो आप अभी मैं इसमें केचप लगा रही हूँ। और इसके आधे पार्ट में हमें फैला देना है जो हमने आलू का मसाला तैयार किया था उसको। तो आधे पार्ट में ही फैलाएंगे हम, पूरे पार्ट में नहीं फैलाना है। बस आधी रोटी में हमें इस तरह से देखिए अच्छे से स्प्रेड कर देना है आलू को। तो बहुत ही आराम से ये हो जाता है। इस तरह से हमें बस आधे में फैला लेना है। तो अच्छे से इसको स्प्रेड कर दें। और अब जो है इसके ऊपर हम डाल देंगे जो हमने प्याज के लच्छे तैयार किए हुए थे उसको हमें इस तरह से अच्छे से प्लेस कर देना है, जिससे कि ये बाहर ना निकले और अच्छी तरह से अंदर में ही रह जाए। अब इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ पनीर। तो पनीर को भी मैं यहाँ पे कद्दूकस करके डाल देती हूँ, ग्रेट करके। आप पनीर की जगह पे केवल चीज़ डाल सकते हैं या केवल पनीर डाल सकते हैं। और अब इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ चीज़, क्योंकि बच्चों को चीज़ बहुत पसंद आते हैं। तो मैंने यहाँ पे इस तरह से चीज़ को ग्रेट करके डाल दिया है। तो अच्छा लगता है जब ये मेल्ट होता है ना, तो बहुत ही टेस्टी लगता है और बच्चों को बहुत पसंद आता है। तो इस तरह से सारे चीज़ों को डाल देना है। और जो दूसरा पार्ट था खाली, उसको हम ऊपर से इस तरह से दबा देंगे और हल्के से हाथों से हमें दबा देना है, जिससे कि ये खुले नहीं। और ये देखिए ये आपस में चिपक जाते हैं इस तरह से। तो इसको हमने साइड में रख लिया है। इसी तरह से हमारे पास जितनी रोटी है उसका हम तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं दूसरा भी आपको दिखा देती हूँ। तो सेम इस तरह से हम हमने इस पे डाल दिया है टोमेटो केचप। और केचप डालने के बाद आधी रोटी पे हम फैला देंगे आलू को, जो मसाला आलू हमने तैयार किया था। ऊपर से हम डाल देंगे प्याज के लच्छे और थोड़े से पनीर डाल देंगे और फिर डाल देंगे इसके ऊपर हम चीज़। और चीज़ डालने के बाद इसे हमें फोल्ड कर देना है इस तरह से। ये देखिए आधे से हमें इसको फोल्ड करके तैयार कर लेना है। ये बिल्कुल tacos जो होता है ना वैसा लगता है खाने में, बहुत पसंद आते हैं बच्चों को इस तरह के नाश्ते। अब मैंने यहाँ पे तवा चढ़ा लिया है, इसको हमें घी से ग्रीस कर देना है। और अब जो हमने हमने दो नाश्ते बना के तैयार किए हैं ना, दोनों को हमें इस तरह से प्लेस कर देना है। दोनों एक बार में ही आ जाता है तवे पे। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है इसको और ऊपर से हम घी से ग्रीस कर देंगे ताकि जब हम पलटें तो दूसरे साइड भी इसका अच्छी तरह से क्रिस्पी हो जाए। तो यहाँ पे आप ऑयल से भी इसको ग्रीस कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने इसको ग्रीस कर दिया है। अब थोड़ी देर में हम इसको पलट देंगे। तो इसको हमें मीडियम फ्लेम पे पकाना है ताकि अच्छे से ये क्रिस्पी हो जाए।
और सब कुछ हमारा पका हुआ ही है। तो मीडियम टू लो फ्लेम पे करने से ना ये एकदम क्रिस्पी सा, करारी सा तैयार होता है, क्योंकि हमने इसमें कोई कोटिंग नहीं डाला है। तो बस फ्लेम और घी के सहायता से ही ये क्रिस्पी तैयार हो जाएगा। अब दोनों साइड से अच्छे से देखिए ये क्रिस्पी हो चुका है और कलर से ही आपको पता लग रहा होगा कि ये देखने में कितना टेस्टी लग रहा है। तो इसी तरह से हमें दोनों साइड इसके अच्छे से पका लेने हैं और अब इसको हम निकाल लेंगे। इससे ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है हमें। तो यहाँ पे मैं दोनों को निकाल लेती हूँ। तो आपने देखा कितना आसान है इसको बनाना। इसको हम देसी tacos बोलते हैं, मेरे बच्चों को बहुत पसंद आता है इस तरह का नाश्ता। तो यहाँ से मैं इसको बीच से कट कर देती हूँ पिज़्ज़ा कटर से, आप चाहे तो इसको नाइफ़ से भी कट कर सकते हैं। और ये देखिए कितना टेस्टी लगा है। जब हम इसमें हमने जो चीज़ डाला था ना वो भी मेल्ट हो चुका है, बहुत ही अच्छा लगता है। इस तरह से आप बच्चों को लंच बॉक्स में देंगे तो उनको बहुत पसंद आने वाला है। तो आप भी इसको ज़रूर से एक बार ट्राई करिए। तो चलिए अब हम बनाते हैं हमारा दूसरा रेसिपी। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है वन फोर्थ कप आटा, यानी कि तीन टेबल स्पून के करीब ये आटा होगा। जो गेहूं का नॉर्मल आटा हम घर में यूज करते हैं वही आटा हमने लिया है। और अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक। तो चुटकी भर नमक डाल दिया है मैंने इसमें और इसको हमें एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है, जैसे कि आटा और नमक एक दूसरे में अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसमें पानी डाल के इसका हमें घोल तैयार करना है। तो इसमें जो है एक बार में ज़्यादा पानी बिल्कुल भी ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना है, क्योंकि आटे में बहुत जल्दी गुठलियाँ बन जाती हैं। तो इस तरह से हम इसमें पानी डालते हुए इसका घोल तैयार कर लेंगे मीडियम थिकनेस का, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा जो है ढीला हमें बनाना है, एकदम ऐसा बनाना है ना जो आपस में एकदम कोटिंग सा हो जाए। ये देखिए इस तरह से हमें इसका घोल तैयार कर लेना है। तो चलिए अब इसमें हम डाल देंगे कुछ मसाले। तो यहाँ पे आधी चम्मच मैंने जीरा डाल दिया है, आधी चम्मच मैंने तिल डाल दिया है, आधी चम्मच यहाँ पे मैंने कुटी हुई लाल मिर्च डाली है, थोड़े से कटे हुए यहाँ पे मैंने करी पत्ते इसमें ऐड कर दिए हैं। इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और इस सबको हमें अच्छे से एक बार मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है ये देखने में। वाइट वाला तिल अगर आपके पास ना हो तो आप उसकी जगह पे कलौंजी भी डाल सकते हैं। तो चलिए ये तैयार हो चुका है, इसको रख दिया हमने साइड में। अब यहाँ पे एक टेबल स्पून के बराबर हमने ले लिया है आटा। तो आप आटे की जगह पे मैदा भी ले सकते हैं। और इसका एकदम थिक सा हमें घोल तैयार करना है, बहुत ही ज़्यादा थिक देखिए स्लरी तैयार कर लेना है। तो थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी डालेंगे ताकि ज़्यादा ढीला ना हो। और ये देखिए इस तरह से जिस जैसे हम स्लरी तैयार करते हैं ना नमकीन में लगाने के लिए, खाजा में लगाने के लिए, बस उसी तरह का स्लरी हमें ये देखिए तैयार कर लेना है। तो इसको भी हमने साइड में रख लिया है। अब यहाँ पे मैंने दो बॉयल आलू ले लिया है, इसको हमें छील लेना है।
तो छील के हमें दोनों आलू को यहाँ पे मैं रेडी कर लेती हूँ। तो चलिए, यहाँ पे मैंने दोनों आलू को छील लिया है। इसको हमें अच्छी तरह से तोड़ के इसको एकदम जो है स्मूथ कर लेना है। तो आलू को आप चाहे तो ग्रेटर से ग्रेट कर लें या फिर फोक की सहायता से भी कर सकते हैं या हाथ से ही अच्छे से तोड़ लीजिए। तो इस तरह से दोनों आलू को मैंने अच्छे से कर लिया है मैश। अब इसमें मैंने डाल दिया है थोड़ा सा हल्दी पाउडर, आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, स्वादानुसार नमक डाल देंगे और थोड़ा सा चाट मसाला डाल दिया है यहाँ पे मैंने। और चाट मसाला डालने के बाद इस सबको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने एक हरी मिर्ची भी बारीक चॉप करके डाल दिया है। आप जो है हरी मिर्ची अगर आपके बच्चे नहीं खाते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे आप प्याज लहसुन भी डाल सकते हैं। अगर आप प्याज लहसुन खाते हैं तो अच्छे से इसमें डाल सकते हैं। इस सबको हमें अच्छी तरह से एक बार मिक्स कर लेना है जिससे कि आलू में सभी मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो ये देखिए इस तरह से हमारा आलू का मसाला बनके रेडी हो चुका है और इसमें जो भी थोड़े से पार्टिकल हो मोटे उसको तोड़ दीजिए। तो ये हमारे मसाले तैयार हो चुके हैं। तो अब यहाँ पे मैंने ले लिया है रोटी, जो हमारा रोटी बचा हुआ था वो रोटी हमने ले लिया है। तो फ्रेंड्स ऐसे क्या होता है ना, या तो हमें इसे फेंकना पड़ता है या समझ में नहीं आता है कि बासी रोटी का हम क्या करें, कोई खाना नहीं चाहता है। तो आप अगर इस तरह से बनाएंगे ना तो सभी को बहुत पसंद आने वाला है। तो अब इस रोटी पे मैं लगाऊंगी यहाँ पे बर्गर सॉस, जो बर्गर पिज्ज़ा में सॉस लगता है ना, बर्गर में जो ऊपर से सॉस डाला जाता है, वही सॉस मैं इसके ऊपर लगाऊंगी। तो अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो वो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो इस तरह से यहाँ पे अच्छे से हमें स्प्रेड कर देना है सॉस को। आप चाहे तो इसकी जगह पे केचप भी लगा सकते हैं या धनिया की चटनी लगा सकते हैं, चिली सॉस लगा सकते हैं। और अब इसके एक साइड से हमने यहाँ पे रख देना है जो हमने आलू का मसाला तैयार किया था ना, उसको हमें इस तरह से डाल देना है। और अब जो हमने स्लरी तैयार किया था गाढ़ा वाला, उसको हमें इस तरह से साइड से रोटियों में लगा देना है। बस ऊपर का पार्ट छोड़ देना है, बाकी पार्ट पे आप इसको अच्छे से लगा दीजिए। और अब इस तरह से हमें इसको मोड़ते हुए एकदम टाइटली मोड़ना है जिससे कि ये कहीं से खुले नहीं। और स्लरी लगाने से क्या होगा ना, रोटी ऐसे चिपकता नहीं है, कच्चा आटा चिपक जाता है। तो स्लरी लगाने से ये बहुत ही आराम से चिपक जाएगा। जब इसको आप कढ़ाई में डालेंगे तो बिल्कुल भी नहीं खुलेगा, तो इसलिए स्लरी लगाना ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैं इस तरह से इसको लगा देती हूँ अच्छे से। और ये देखिए इसको हमें दबाते हुए अच्छी तरह से फोल्ड कर देना है। तो आप देखेंगे ये बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। तो ये देखिए हमारा एक रोल तैयार हो चुका है। इसी तरह से हम दूसरा भी तैयार कर लेंगे। तो सेम यहाँ पे भी मैं जो है बर्गर सॉस लगा देती हूँ और आलू डाल दूँगी साइड में और चारों तरफ से अच्छे से हम स्लरी लगा लेंगे। और इस जो प्रोसेस है ना, इसको देखना बहुत ज़रूरी है ताकि आपका जो रोल है वो परफेक्ट बने, कहीं से खुले नहीं। तो ये मैं दूसरा तरीका भी दिखा देती हूँ। पहले इस तरह से हम मोड़ देंगे, फिर दोनों साइड से अच्छे से हमें मोड़ते हुए टाइटली इसको रोल कर लेना है। और ये देखिए हमारे सारे रोल यहाँ पे मैंने बना के इसको चॉपिंग बोर्ड पे रखती गई हूँ बनाते बनाते। ये देखिए सारे रोल हमारे तैयार हो चुके हैं। तो चलिए अब हम यहाँ पे मैंने चढ़ा लिया है गैस पे ऑयल। तो ऑयल को मीडियम हॉट होने देना है और जो हमने पहला बना के रखा था घोल आटे और मसालों का, उसमें एक एक रोल हमें इस तरह से डिप कर देना है। और ये देखिए, और जो एक्स्ट्रा है ना वो उसको बैटर को हटाते हुए इसको हमें ऑयल में डालते जाना है। तो बस इसको हमें जो है सेलो फ्राई करना है, डीप फ्राई नहीं करना है। आपने देखा बहुत कम ऑयल लिया है हमने ताकि एक पार्ट केवल इसका ऑयल में रहे। आप चाहे तो इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो इस तरह से जो है हमने जितना एक बार में आया है कढ़ाई में उतना डाल दिया है। और एक साइड से जब ये अच्छे से पक जाए, आपको देखने से ही पता लग जाएगा, फिर हमें फोक या किसी स्पैचुला की मदद से इस तरह से पलट लेना है। तो इसी तरह से हम सारे रोल को पलट लेंगे। तो इसको हमें मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है क्योंकि सब कुछ जो है वो पका हुआ ही है। तो बस स्लरी पकाना है और थोड़ा सा क्रिस्पी करना है, तो इसलिए मीडियम फ्लेम पर ही इसको पकाइए। तो ये देखिए एक साइड से ये अच्छे से पक चुका है। इसी तरह से हम दोनों साइड से इसको पलटते हुए पका लेंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलिए, ताकि इसी तरह की नई नई रेसिपी जो मैंने अपने चैनल पे अपलोड करती हूँ वो आपको मिल सके। तो ये देखिए इसी तरह से हमारा सारा नाश्ता बनके तैयार हो चुका है। इसको हम निकाल लेंगे। तो इसको किसी टिश्यू पेपर पे निकाल लीजिए ताकि एक्स्ट्रा ऑयल जो है वो एब्जॉर्ब हो सके। तो इस तरह से निकाल लिया मैंने और इसी तरह हम दूसरे बैच का भी डाल देंगे। तो दो बचा हुआ था तो उसको भी मैं कढ़ाई में डाल के और पका लूँगी दोनों साइड से अच्छे से। तो इसको भी डाल दिया है मैंने और दोनों साइड पलटते हुए अच्छे से हमें इसको पका लेना है मीडियम फ्लेम पे। और इसको भी मैंने निकाल लिया है। तो ये देखिए यहाँ पे सारे नाश्ते हमारे तैयार हो चुके हैं, बहुत ही क्रिस्पी करारी तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। अगर आपको मेरी मेहनत, मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। और इस तरह की नई नई रेसिपी मेरे चैनल पे आती रहती है तो आप ज़रूर देखें। मिलते हैं किसी नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you for watching my video. जय माता दी।